हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल MATHS WOW में। Delhi POLICE 2018 में जो RECRUITMENT प्रोसेस बहुत जल्द स्टार्ट होने वाला है और इसमें टोटल 53,165 वैकेंसी डिक्लेयर की जाएगी, जो कि बहुत जल्द आप ऑफिशियल वेबसाइट पे इसको फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बेसिकली हम बात करेंगे कि कौन से पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी डिक्लेयर की जाएगी और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कुछ न्यू रूल जो है वो ऐड किए गए हैं RECRUITMENT प्रोसेस में। तो इन सब चीज़ों पे हम बात करेंगे, हर एक वैकेंसी पे हम बात करेंगे कि क्या क्वालिफिकेशन होगा उसका और कौन स्टूडेंट है जो उसको फिल कर पाएंगे। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और इन सब चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिएगा। और ये मैं आपको बता रहा हूँ कि काफ़ी अच्छा मौका है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो पुलिस के लाइन में अपना करियर आगे बनाना चाहते हैं। तो चलिए हम वीडियो का टॉपिक स्टार्ट करें आज का। तो मैं आपको सबसे पहले एक नोटिस दिखा रहा हूं जो कि एडिशनल कमिश्नर ऑफ पुलिस का दिल्ली का जो इन्होंने नोटिस निकाला है, उसमें इन्होंने बताया है कि जो मेन चेंजेस ये करने वाला है कि जो CONSTABLE है उनका अपर एज लिमिट को इंक्रीज किया जाएगा। 21 ईयर पहले था उसको 24 इयर्स तक किया जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा गुड न्यूज़ है, जिनका एज बीत गया था वो अब इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। 24 इयर्स तक जिनका एज है वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो आगे हम बात करते हैं कि कौन से पोस्ट के लिए कितने वैकेंसी डिक्लेयर की जाएगी। तो देखिए जो इन्होंने नोटिफिकेशन में अभी दिया है कि उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो CONSTABLE मेल है उसका अप्रॉक्स मैं बता रहा हूँ 39,903 vacancy, CONSTABLE female 4,904 vacancy, SI sub inspector in female 5,030 sorry 535 vacancy और SI मेल 6,422 वैकेंसी। ये चार पोस्ट के लिए मैं अभी बता रहा हूं आपको। फिर आगे और भी पोस्ट है जिनके लिए वैकेंसी डिक्लेयर किया जाएगा। इन्होंने वैसे बताया कि टेंटेटिव वैकेंसी है, इसमें इंक्रीज भी किया जा सकता है और शायद डिक्रीज भी हो सकता है वैकेंसी। आगे की पोस्ट की मैं अगर बात करूं कि इसके अलावा जो वैकेंसी आने वाला है वो ASI steno 80 vacancy, head CONSTABLE 1291 vacancy और हेड CONSTABLE store clerk 30 vacancy. तो ये टोटल वैकेंसी 53,000 के अप्रॉक्स हो रही है। इसके लिए वैकेंसी डिक्लेयर किया जाएगा। आगे हम वीडियो में बात करेंगे कि क्या इसका सैलरी होगा कौन से पोस्ट के लिए, तो आप इस वीडियो को आखिरी तक देखते रहे। तो चल एक चीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जो भी इस चैनल को पहली बार विजिट कर रहे होंगे, जो भी इस चैनल का पहली बार वीडियो देख रहे होंगे, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में उस बेल को भी दबाएं ताकि लेटेस्ट अपडेट गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए मैं आपको ये फोटो कुछ क्लियर नहीं है, सॉरी उसके लिए, लेकिन मैं आपको पढ़ के बता रहा हूँ तो आपको इससे क्लियर हो जाएगा। ये मैं बता रहा हूँ आपके CONSTABLE मेल पोस्ट के लिए जो कि 39,000 है, उसके लिए सैलरी जो है 21,700 और इसमें एज जो है वो 18 टू 24 इयर्स और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन 10+2 पास होने चाहिए। तो जिनका भी ये क्वालिफिकेशन है वो इस फॉर्म पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और सैलरी काफ़ी अच्छी है और 21,700। आगे मैं बताऊं असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनोग्राफर, इसकी सैलरी आप देखिएगा, ये 80 वैकेंसी है इसमें। और उसके बाद इस पे सैलरी की अगर हम बात करें तो thirty four thousand, sorry, thirty five thousand four hundred इसमें सैलरी आपको आ, मिलेगा। और इसका एज की अगर हम बात करें तो 18 टू 25 ईयर्स एज जिनका है वो इस फॉर्म को फिल अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। और इसमें ग्रेजुएट आप होने चाहिए। इसमें स्पीड भी आपको मांगा जाएगा स्टेनो पे, तो मैं आगे आपको बताऊंगा। उसका हेड CONSTABLE की अगर हम बात करें तो इसमें आपको सैलरी है 25,500 और 18 टू 25 ईयर्स के बीच के स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन 10+2 जिनका है वो इसको फिल कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। और टाइपिंग स्पीड इसमें 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश और 25 वर्ड पर मिनट हिंदी के लिए जिनका ये टेस्ट लिया जाएगा उनसे। तो ये था हेड, हेड CONSTABLE मिनिस्ट्रियल के लिए। अब सब इंस्पेक्टर मेल की अगर हम बात करें तो जिसमें कि sixty four hundred twenty two vacancy है और इसको सैलरी है 35,400, 20 टू 25 ईयर्स इसका एज लिमिट रखा गया है। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है bachelor degree from a recognised university, मतलब कि यूजीसी अप्रूव्ड जो भी कॉलेज है उससे आप इस फॉर्म को जो भी पास कर चुके हैं, ग्रेजुएशन हो चुका है, वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। 20 टू 25 ईयर्स इसका एज है और सैलरी 35,400। आगे हम बात करें अगर CONSTABLE फीमेल की तो 4900 वैकेंसी है इसमें और 18 टू 25 ईयर्स इसका एज है। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो 10+2 जिन्होंने पास कर लिया है वो इस फॉर्म को, पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं, पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये CONSTABLE फीमेल के लिए वैकेंसी था। तो आगे का मैं डिटेल वीडियो बनाऊंगा कि RECRUITMENT प्रोसेस कैसे होगा, इसका सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया हो। प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब अपडेट के लिए। और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक भी कर दें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। और कोई भी डाउट हो आपको इस वीडियो से रिलेटेड तो प्लीज़ आप कमेंट जरूर करिएगा, मैं उसका रिप्लाई करूंगा। Thank you and all the best for your upcoming exam. Thank you.